MP tablet tablet ख़रीदने class 5 8 की परीक्षा। शिक्षकों, पालकों, विद्यार्थियों के लिए बना परेशानी। शासकीय शिक्षक संगठन मध्य प्रदेश, क्रमांक एक हजार तिरासी। प्रति एक निज सचिव माननीय स्कूल शिक्षा मंत्री म शून्य प्र शून्य शासन भोपाल दो। माननीय प्रमुख सचिव स्कूल शिक्षा वल्लभ भवन म शून्य प्र शून्य शासन भोपाल। दिनांक 10 मार्च 2023। तीन माननीय संचालक राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल शिक्षकों को टैबलेट क्रय करने के संबंध में। विषय महोदय, निवेदन है कि राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा लगातार ऐसे अव्यवहारिक आदेश जारी किए जा रहे हैं जो शिक्षकों के लिए तो परेशानी का सबब बन ही रहे हैं, शैक्षणिक व्यवस्था को भी चौपट कर रहे हैं। राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा पहले तो वार्षिक परीक्षाओं के समय में जनवरी व फरवरी माह में शिक्षकों के खूब प्रशिक्षण कराए, जिसमें शिक्षक अध्यापन कार्य छोड़कर प्रशिक्षण लेते रहे। फिर आठवीं एवं पांचवीं की वार्षिक परीक्षाओं के लिए एक जन शिक्षा केंद्र में अधिकतम शून्य तीन परीक्षा केंद्रों का फरमान जारी कर दिया गया, जिससे दस माइनस दस वर्ष के बच्चों को शून्य पाँच से शून्य सात किमी शून्य दूर तक जाकर परीक्षा देनी होगी, जिसके भी दुष्परिणाम आगे चलकर सामने आएंगे। अब राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल का एक नया आदेश शिक्षकों के लिए तो परेशानी का सबब बना हुआ है। शासकीय शिक्षक के लिए माह फरवरी एवं मार्च सबसे अधिक आर्थिक तंगी का समय होता है। इसी समय सभी प्रकार की बीमा पॉलिसी के प्रीमियम का भुगतान करना होता है, आयकर के रूप में भी राशि जमा करनी पड़ती है और आयकर रिटर्न के कारण मासिक वेतन भी समय पर नहीं मिलता है। फिर ऐसे समय में जबकि वार्षिक परीक्षाएं सिर पर है, राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा शिक्षकों को टैबलेट खरीदने का जो अव्यवहारिक आदेश जारी किया है वह समझ से परे है। माननीय, वैसे भी दस हजार दस हजार रुपये में उच्च गुणवत्ता का ऐसा टैबलेट बाजार में उपलब्ध नहीं है जिसमें चार वर्ष की गारंटी सहित राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा निर्धारित समस्त मापदंड पूरे हो रहे हों और न लेने पर इसे शिक्षक का कदाचरण मानते हुए संबंधित के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्यवाही के नोटिस जारी हो रहे हैं, यह उचित नहीं है। अतः आपसे विनम्र अनुरोध है कि इस प्रकार के आदेशों के जारी होने के पूर्व उनकी यह समीक्षा अवश्य कर ली जाए कि ऐसे आदेश जमीनी धरातल पर वास्तविकता के कितने करीब हैं, ताकि ऐसे अव्यवहारिक आदेश न तो शिक्षकों के लिए तो परेशानी का सबब बने और शैक्षणिक व्यवस्था भी चौपट न हो सके। निवेदक राकेश दुबे, प्रांताध्यक्ष, शासकीय शिक्षक संगठन।